Hello and welcome friends, Microsoft Excel 365 सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel 365 की। तो चलिए Microsoft Excel 365 को ओपन कर लेते हैं और समझते हैं कि किस प्रकार से हम इसमें काम कर सकते हैं, क्योंकि सवाल ये है कि इसमें ड्रैग एंड ड्रॉप कराने पे हमें बड़ी दिक्कत हो रही है। तो जो बिगिनर हैं और ख़ासतौर पे टीचर्स जो हैं, जो कि कंप्यूटर से वर्क करते हैं लेकिन एंड्रॉयड मोबाइल पर अगर उन्हें वर्क करना पड़े तो बड़ी दिक्कत आती है। तो यहाँ पर एक्सेल ओपन किया है मैंने और यहाँ पे 365 लिया है। अब यहाँ पर मान लीजिए आपको संडे मंडे ये प्रिंट कराना है, तो आप जनरली करते क्या है, सिस्टम पे एस यू एन लिखते हैं और यहाँ से पकड़ के इसको ड्रैग करवा देते हैं तो सब आ जाता है। लेकिन यहाँ पे ये दिक्कत है, तो यहाँ पर क्यों नहीं आता है। अब जैसे मान लीजिए आपको टू की टेबल प्रिंट करानी है तो यहाँ टू लिखा आपने और फिर लिखा फोर, तो यहाँ पे टू और फोर को क्या करते हैं, दोनों को पकड़ते हैं ऐसे और पकड़ के ऐसे ड्रैग करवा देते हैं तो सब आ जाता है, लेकिन यहाँ पे नहीं आ रहा है। इसी तरीके से अगर आपको मंथ्स का नाम प्रिंट कराना है तो जैन लिखा आपने और जैन लिखने के बाद यहाँ से ड्रैग करवाते हैं तो सबका आ जाता है, लेकिन यहाँ नहीं आ रहा है। कारण क्या है बताता हूँ। यहाँ पर क्लिक करिए, ठीक है। अभी ड्रैग एंड ड्रॉप वाली सिचुएशन आपकी आई नहीं है। कब आएगी, जब यहाँ पर एक बार और क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऊपर ये आपको लाइन दिखाई पड़ी है जिसमें कमेंट, क्लियर, फिल, एडिट और यहाँ पर कॉपी, कट, पेस्ट का बटन आपको दिखाई पड़ रहा है। तो यहाँ पर फिल जो है इस पर क्लिक कर देना है आपको। जैसे ही फिल पे क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ पर आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर पाएंगे, देख सकते हैं। इसी तरीके से इन दोनों को सेलेक्ट करते हैं हम, सेलेक्ट कर लिया, फिल पे क्लिक किया। जैसे फिल पे क्लिक करेंगे तो ड्रैग एंड ड्रॉप वाली सिचुएशन आ जाएगी। फिर यहाँ पर आप ड्रॉप करेंगे तो आप देखेंगे कि टू की टेबल भी प्रिंट हो गई। फिर यहाँ पर जैन है और यहाँ पर क्लिक किया हमने और क्लिक करने के बाद फिल पे क्लिक कर देते हैं और फिर आप देखेंगे कि ये पूरा जो है मंथ्स का नाम भी प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। एक बार हम इसको ऐड करके देखते हैं। ये जो टू की टेबल प्रिंट कराई इसको ऐड करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इक्वल्स टू लगाना है। तो यहाँ पर लगा लेते हैं इक्वल्स टू का साइन और फिर यहाँ लिखते हैं सम, एस यू एम, सम लिखा हमने, ठीक है। सम लिखने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से पकड़ के और यहाँ तक ड्रैग करवा देना है, ठीक है। जैसे ही ड्रैग करवा के क्लोज करेंगे ब्रैकेट को, एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे टोटल आ जा रहा है। तो ये बहुत ईजी है, बहुत आसान है, बस आपको एक बार ध्यान देना है, ये चीज़ समझनी है कि ड्रैग एंड ड्रॉप कब आएगा। तो I hope कि बात समझ में आई होगी। वीडियो आपको अगर पसंद आती हो तो आप इसे शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.